हेलो इस्टुटेंट्स वेलकम टो मीजव स्टेडी एंड वेलकम टो माई क्लास आप सभी का स्वागत है बच्चों मेरे इस सेशन में प्रिबियस क्लास में हमने सारी थेोरीज पढ़ ली थे हरी जोन के रिगार्डिंग अब कुछ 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 करेंगे मैंने बहुत जादा नहीं लिए क्योंकि यह चैप्टर कंप्लीटली आपका थेयोरी बेस्ट होते हैं कुछ कोश्टेंस इसमें हैं जैसे हैस्ट्व एडवांस में ही ऐसे टफ कोशन आते हैं अधर्वाइस यह बिल्कुल थेयरी के अकॉर्डिंग चलता है इस्टिल हमें सारा कुछ देखके ही चलना होगा के लिए इसलिए मैंने सबको थोड़ा थोड़ा इंक्लूट कर दिया आप लोगों के लिए तो चलो बच्चो स्टार्ट करते हैं कोशन एंसर राउंड को डटी इस फ़र्स्ट कोशन देखो क्या है बिल्कुल थेयरी है इट इस गिवन इन बास प्रोसेस वीच सर बास प्रोसेस में क्या करते हैं रेड हाट को के ऊपर इस्टीम पास करते हैं याद है बिल्कुल सर hot coke के उपर हम लोग क्या pass कर देते हैं? stim pass करते हैं जैसे ही इसके उपर हम stim pass करते हैं तो हमें क्या मिलता है जल्दी से बता दो water gas मिलता है that is CO plus H2 this one is water gas ठीक है? अब इस water gas को further हम किस के साथ treatment करेंगे? excess of steam के साथ यानि two volumes अगर इसका यह एक है तो इसका two volumes यह excess of steam के साथ हम treatment करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा यह जो carbon monoxide इसके अंदर है water gas में वो किसमें change हो जाएगा CO2 और hydrogen produce हो जाएगा फिर उसमें से CO2 को हमें मैंने बताया था कैसे आपको replace करना है और hydrogen की quantity कैसे बढ़ानी है बढ़ गई तो यानि question में answer क्या हो जाएगा कि water gas is the answer that is in boss process which gas is utilized for the production of hydrogen that is the B option this one is the water gas क्या मैं रब कर दूँ? yes sir definitely रब this part and we'll discuss the next part no the next question is question number 2 एक बढ़ इसको पढ़के पढ़ो बच्चो क्या है? when the same amount of zinc okay is treated separately with excess of sulfuric acid and excess of sodium hydroxide कहता है the ratio of volume of hydrogen evolve देखो question क्या है? Zden बिलकुछ same quantity का है Zden को एक बार मैंने H2SO4 के साथ treatment कर दिया बहुत अच्छी बात है जब Zden को मैंने H2SO4 के साथ treatment किया तो बन गया Zden SO4 plus H2 बहुत अच्छी बात है अब Zden को मैंने treatment कर दिया NaOH के साथ तो यह बन गया आपका क्या? Na2 ZNO2 और साथ में क्या निकल गया बच्छो? Hydrogen gas क्या कोई problem वाली बात है? अगर बैलेंस करके चेक कर लो Na2 ZNO2 प्लस hydrogen gas आप देखो हर दोनों equation में जो hydrogen का वाल्यूम है वो सेम है 1 tends to 1 है ना? बिल्कुल So, what is the answer for this question? Whatever the situation the answer will be 1 tends to 1 यानि question number 2 का जो बच्छो option होगा that is A is the correct option तो चलो बच्छो और अप कर देता हूँ और आगे बढ़ चलते हैं next question क्या है देखो question number third question number third is given the volume of 10 volume H2 O2 required to liberate 500 ml of O2 at NTP कहता है कि बता हो कि कितना H2 O2 का volume आपको दा चाहिए जो सेम्पल है वो है 10 volume H2 O2 जिससे कि आपको क्या मिल जाए 500 ml O2 मिल जाए यही तो है याद करो अगर मैं ऐसा लिखूं 10 ml of 20 volume H2 O2 सेम्पल क्या मैंने लिखा 10 ml of 20 volume H2 O2 से कितना oxygen आपको मिलेगा तो हम लोग क्या लिखते थे 10 into 20 यानि 200 ml of O2 यही तो था यस सर बिलकुल अब अगर मैं ऐसा लिखूं 10 ml of 10 volume H2 O2 फिर से मैं कह रहा हूं 10 ml of 10 volume H2 O2 से कितना आपको oxygen मिलेगा आपने तुरंद लिख देते थे 10 into 10 यानि लिख दिया आपने 100 ml of O2 कोई प्रॉब्लम आज हमारे पास ये value नहीं है wait for a moment this value is not given तो पूछाए question में कि the volume of 10 volume ये given है और ये आपका given है और इस बार ये कितना given है 500 ml तो क्या लिखोगे इसके जगा पे X तो लिखोगे X volume of 10 volume या ऐसे लिख दो न X ml लिख दो X ml of 10 volume H2O2 gives कितना X into 10 और ये totally equal to किसके है 500 ml के मैं direct भी बता सकता था लेकिन थोड़ा सा मैंने आपको समझा दिया ता कि कहीं आपकी दिमाग से अगर बाहर हो जाए तो आप कर सकते हो X is equal to 500 upon 10 यानि cancel होके कितना हो गया बच्चो 50 ml Am I right? Yes sir, you are absolutely right answer will be 50 third A is the correct option चलो बच्चो मैं रब करता हूँ और आगे बढ़ चलते हैं next question की तरब क्या है next question एक बार देख लेते हैं what is given in the next question that is question number 4 question number 4 बिलकुल आप लोग के लिए भी easy question है which of the following reaction so oxidizing nature oxidizing nature समझते हो आपको पता है H2O2 क्या होता है जल्दी से बता दो sir H2O2 oxidizing isnt जैसा भी काम करता है और H2O2 reducing isn't जैसा भी work करता है यह दो चीज़े आपके साथ है H2O2 oxidizing isn't जैसा भी work करता है and H2O2 reducing isn't जैसा भी work करता है अच्छा oxidizing agent का मतलब क्या हुआ कि इसका क्या होना है बच्छो reduction होना है और reducingaker gent का मतलब क्या इसका oxidation होना है यानि अगर minus one oxidation state minus two में बदल जाए तो हम क्या देचेंगे क्या nature है indexed अगर minus one but a 26 Dim Jeśli increase हो जाए यहनी zero में बदल जाए तो बोलेंगे reducing nature है तो चलते हैं इसमें देखते हैं पहला option check करके हम देख लेते हैं क्या है पहला option h2o2 plus 2ki it gives you 2koh plus it रही तो है चलो अब देखो यहाँ पे i का oxidation state क्या है minus 1 उससे i2 बन गया oxidation state क्या हो गया 0 बहुत अच्छी बात है यहाँ h2o2 में oxygen का oxidation state क्या है minus 1 और यहाँ पे oxygen का oxidation state क्या है minus 2 अब अब थोड़ा ध्यान से देखें minus 1 से minus 2 and minus 1 से 0 एक का i का increment हुआ है और h2o2 में decrement हुआ है जिसमें decrement होता है वो कौन सा isn't होता है जल्दी बता दो बच्चो oxidizing isn't बहुत अच्छी बात है and इसका क्या होता है reducing isn't आ गया समझ में तो आपको तुरंद पता चल गया कि sir a is the correct option यही हो सकता है पहला option ही correct हो गया लेकिन आप अगर check करना चाहते हो तो और भी option check कर सकते हो Cl2 plus H2O2 it gives HCl plus O2 क्या कोई problem वाली बात नहीं है बहुत अच्छा ध्यान से देखो Cl2 यहाँ पे क्या है 0 यहाँ पे क्या हो गया minus 1 H2O2 minus 1 और यहाँ पे 0 आप देख रहे हो increase हुआ है यह reducing isn't है oxidizing नहीं है बहुत अच्छा this one is reducing isn't बहुत अच्छा है इस B option तो correct होगा ही नहीं C option की तरफ बढ़ चलते हैं C option में दिया हुआ है H2O2 plus Ag2O it gives you 2 Ag plus H2O plus O2 ध्यान से समझना बच्छो Ag2O ठीक है यहाँ Ag2O आपके किस oxidation state में है plus 1 में है और यह किस में हो गया 0 plus 1 से 0 हो गया यानि यह कौन सा isn't हो गया decrement हुआ यानि यह isn't हो गया oxidizing isn't ठीक है तो आपको यहाँ देखना है आप यह कह सकते हो कि सर यहाँ minus 1 से minus 2 भी तो हुआ जीरो भी तो हुआ है लेकिन अगर एक oxidizing isn't है तो दूसरा reducing ही होता है तो हमें यह दिखाना है minus 1 से 0 तो यह इस case में बच्चो यह फिर से कौन सा isn't हो गया reducing isn't हो गया यानि हम आराम से कह सकते हैं कि C is also not a correct option D की तरफ हम लोग बढ़ जालते हैं D में मैं यहीं चेक कर दिख रहा हूं क्या बिल्कुल NACLO ठीक है H2O2 minus 1 है minus 1 से 0 वह तुरन देख लो तो यह फिर से कौन सा isn't है reducing isn't है तो हम कह सकते हैं बच्चो overall a is the correct option ठीक है चलो मैं उसको रब कर देता हूं इतना time exam में नहीं लगाना है तो अभी आपके साथ discussion कर रहा हूं तो हम छोटी छोटी चीज़े भी discuss कर लेते हैं exam के time में बहुत fast आपकी working होनी चीए बहुत fast and smooth question number five hydrogen react with the following in the dark आपको पता है chlorine, fluorine, bromine and iodine इसमें सबसे ज़्यादा electronegative कौन है fluorine, fluorine क्या होता है तुरंत अगर hydrogen के contact में आता है तो कोई भी उसको initiator की जोरत नहीं पड़ती यानि अंधेरे में भी हो जाता है लेकिन जब chlorine hydrogen के साथ treatment करता है तो आपको पता है इसके लिए sunlight की जोरत पड़ती है और bromine और iodine के लिए तो और भी ज़्यादा requirement होती है तो आप directly कह सकते हो कि fluorine highly reactive होता है जिसके चलते वो अंधेरे में भी react कर सकता है एक दम यह question की तरब what is given in the next question आजाओ next question में question number six the process used for the removal of hardness of water but the hardness of water को जो है hardness को रिमूब करने के लिए कौन सा process use करते है याद आया yes sir do tarakya hardness होते है एक होता है temporary hardness yes and the second one what we get that is permanent hardness temporary and permanent hardness क्या कोई problem है नहीं आपको बता temporary hardness तो simply हम क्या कर सकते है by boiling by boiling हम लोग कर सकते हैं या by using slag lime कर सकते हैं और permanent hardness के लिए बहुत सारे process है जिसमें से एक process क्या याद करो calgon है दूसरा क्या है permuted process है तीसरा क्या है जल्दी बता दो तीसरा iron exchange resin method बिलकुल सर iron exchange resin method है and the fourth one और भी जो है by using washing soda भी तो होता है yes sir by using washing soda बहुत अच्छी बात है तो यह सब process आपके पास है उसमें से calgon process में option में दिया होगा ता answer क्या हो जाएगा calgon calgon क्या formula होता जल्दी बता दो na2 na4 po3 hall 6 this is the calgon so what is the answer question number 6a आ गया तब कर दूँ बहुत अच्छी बात है in which of the following reaction H2O2 act as a reducing agent वही बात है reducing isn't check करके देख लें यहां पर बहुत अच्छी बात है reducing isn't मतलब oxidation होना देखो पहले तो pb का देखे pb o2 pb यहां पर किस oxidation state में plus 4 और यहां पर किस oxidation state में plus 2 plus 4 से plus 2 यह क्या oxidizing isn't हम समझ चुके reducing isn't होगा यह तो rule होता है यहां पर minus 1 है यहां पर minus 2 और 0 यह अगर oxidizing है तो यह reducing isn't है यहां यहां पर लिख दिया reducing isn't है यहां इसके according is the correct option और भी चेक कर लेते हैं देखो यहां तो मईकली check कर सकते हो minus 1 है और यहां से minus 2 हो गया जो समझ गया है الس One से minus 2 हो गया तो यह कॉन सा अजेन ट है ओक यह oxidizing isn't बहुत अच्छी बात है तीसरा देखते हैं यहां minus 1 है minus 1 से क्या गया 0 हो गया और यहां पे minus 1 है और यहाँ पर क्या हो गया, minus 1 से minus 2, decrease हुआ, यह कौन सा एजन्ट है, यह OA है, oxidizing एजन्ट है, क्या कोई प्रॉबलम है, नहीं, उसके बाद हम देखते है, KNO2 plus 2O2, फिर से देखो, minus 1 से minus 2 हो गया, बागी चेक करने की जो था है नहीं, minus 1 से minus 2 है, that is the decrement, decrement है, तो यह कौन सा एज 7A is the correct option, clear बच्चों, बहुत अच्छी बात है, आगे बढ़ चलते है, next segment की तरफ, next question की तरफ, क्या है, next question देखो, H2O2 इदम थेओरी है, H2O2 is 5.6 volume, तो बोलता है, it is क्या, इस में से 4 में से क्या option, अच्छा एक बाद होता है, हम लोग कैसे लिखते है, H2O2, GAPES, H2O plus O2 यही तो लिखते हैं, लिखते हैं ना, बैलेंस करनू, बिलकुल, इसका कितना मास होता है, 34 gram, यानि 2 into 34 gram, that is equivalent to 224 00 ml, okay, ध्यान से समझना है, 68 gram H2O2, release is 224 00 ml O2, और हमारे पास कितना है, yes, 5.6, अलर दें इसको, yes, 224 00 ml O2, we get from 68 gram H2O2, then 5.6 ml O2, we will get from 5.6 divided by 68 multiplied 224 00, oh sorry, उलता होगे का, yes, 5.6, 5.6 अना, 224 00 ml O2, we get 68 gram of H2O2, then 5.6 ml, yes, 5.6 divided by 224 00 into 68, clear to you, yes, gram H2O2, अगर इसको परसेंटेज में लिखना चाहें, तो अपन क्या लिख सकते जल्दी बता दो, 5.6 into 68 divided by 224 00 multiply by 100, clear my friend, yes, अगर हम इसको solve कर ले, we will get the answer which is around 1.7 percent by weight, 1.7 percent weight by volume, this is the answer, okay my friend, yes, अब तीसरा, ये भी एकवर चेक कर ले, दूसरा जो है one normal, आपको पता है, volume strength is equal to क्या होता है, ये formula याद है न, yes sir, volume strength is equal to 5.6 multiply by normality, volume strength आपका क्या given है question में बच्चा, 5.6 is equal to 5.6 multiply by normality, 5.6 divided by 5.6, cancel हो गया, यानि normality जो होगी वो क्या होगा one, यानि A और B दोनों सही है, तो क्या लिख सकते हैं, both are true, so for question number 8, we can say C is the correct option, आ गया, बिलकुल रप कर दो बच्चों, बिलकुल sir, यह सब चीजे में आपको classroom में जब अपनी lecture ले रहा हो था, तो भी मैंने आपको बताया था, I hope इन सब में आपको कुछ खासा problem नहीं होना, question number 9, out of the following which will give H2, आपको बता है ZN तो easily दे देगा, ZN प्लस NaOH, क्या बनाता है जल्दी बता दो, sir, Na2 ZN O2 प्लस H2, कोई problem, Almonium दे देगा, Almonium प्लस NaOH, यह क्या दे देगा, Naal O2 प्लस H2 दे देगा, बहुत अच्छी बात है, अगर मैं beryllium की बात करूँ, Be plus NaOH, तो यह क्या देगा, Na2 BeO2 प्लस H2, क्या कोई problem बाली बात है, नहीं, यह तीनों दे देगा, बट एक Magnesium जो है, NaOH के साथ react नहीं करता, तो option क्या हो जाएगा, 1, 3 and 4, पहला, तीसरा and चौथा, यानि B is the correct option, आ गया, बिल्कुल साथ, इसमें कुछ ज्यादा tough नहीं है, कुछ मैंने theory लगाई थी, कुछ मैंने numericals लगाएं, ताकि आप base भी थोड़ा देख लो, कभी-कभी बच्चे क्या होते हैं, basic questions नहीं देखते हैं, उनको लगता हमेशा ही tough आता है, ऐसा कुछ नहीं होता, all are cobalent possible ही नहीं है, अच्छा, lih क्या है, lih, ionic hydride, lih क्या है, metal है, mgh2 याद करो, bes2, mgh2 इसमें क्या आता था, polymeric hydride है, चलो, और cuh क्या metallic hydride है, तो या नहीं, lih is ionic, mgh2 and cuh are intermediate, यह best option लगा, क्या कोई problem है, नहीं, बहुत अच्छी बात है, मैंने आपको 10 question का एक set लिया था, 10 question आपके साथ discuss कर लिये, मैंने बच्छो, I hope so, इसमें कोई problem नहीं होगी, मैंने level बहुत जादा tough नहीं रखा, क्योंकि basic level भी आपके साथ होनी चीए, हाँ जी, advance में मैं कुछ अच्छे question आपके पास लेके आऊंगा, जिससे आपका preparation level और भी अच्छा हो जाए, तो बच्छो आप समय आ चुका, आपसे विदा लेने का time has come, time to say bye bye, thank you so much.